जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है singh auto zone के नए एपिसोड में। दोस्तों आज हम बात करेंगे battery swapping station. एक नहीं बल्कि दो अपडेट है, दोनों ही एक से बढ़कर एक रहेंगे। अगर आप भी इंटरेस्ट रखते हो electric vehicle रिलेटेड न्यूज़ से तो बिल्कुल ये वीडियो आपके लिए ही बनी है। अगर लगे कि वीडियो आपके मतलब की थी तो इस चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को शेयर एंड लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों पहले अपडेट की बात करें तो आज फिर नाम आता है hero MotoCorp. पिछले दो दिन पहले आपसे अपडेट शेयर किया था कि भारत की जो टॉप टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर्स है hero MotoCorp, बेशक वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, electric स्कूटर है, इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल लॉन्च करने में लेट है, लेकिन वो ऑलरेडी ऐसी कंपनीज में अच्छा इन्वेस्ट कर रहे हैं जो ऑलरेडी एक अच्छा सेटअप बना चुके हैं। लाइक ऑलरेडी उन्होंने कंफर्म किया कि 420 करोड़ की इन्वेस्टमेंट करेंगे एथर एनर्जी में। पहले वो इसमें इन्वेस्ट कर चुके हैं, 32% शेयर ऑलरेडी इनके पास है। अब इस इन्वेस्टमेंट के साथ और ज़्यादा शेयर होगा तो बिल्कुल एक खुद बेशक लेट है, लेकिन इन्वेस्टमेंट के थ्रू वो कहीं ना कहीं बढ़ावा दे रहे हैं, एक्सपेंड करने के लिए, डेवलपमेंट के लिए बहुत बड़ी ऑप्शन प्रोवाइड कर रहे हैं। ये भी एक अपने आप में बड़ी बात है। आज का अपडेट भी hero MotoCorp से है। अब आफ्टर एथर एनर्जी के बाद जो इनकी सेकंड लार्जेस्ट इन्वेस्टमेंट होने वाली है विद इन वीक, ये बड़ी बात है दोस्तों, विद इन वीक इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट जो सेकंड है वो होगी ताइवान बेस्ड gogoro कंपनीज, जो कि फेमस है, कह सकते हैं वर्ल्ड फेमस है battery swapping station, specially electric scooter urban mobility के लिए। दोस्तों आप इस कंपनी की ग्रोथ के हिसाब से आइडिया लगा सकते हैं। gogoro विद इन फाइव ईयर्स, पाँच साल के अंदर ये वन बिलियन यूएस डॉलर की कंपनी बन गई है और तकरीबन पाँच लाख लोग इनके battery swapping station की सर्विस लेते हैं। बिल्कुल इस इन्वेस्टमेंट के साथ ना सिर्फ भारत में एक बड़े लेवल पर, लार्ज स्केल पर battery swapping station सेटअप किया जाएगा, बल्कि अदर कंपनीज में, अदर कंट्रीज में भी इसको एक्सपेंड करने की प्लानिंग है। बहुत बड़े लेवल पर ये सेटअप किया जाएगा। ये ज्वाइंट वेंचर, ये इन्वेस्टमेंट बहुत बहुत बड़ी लेवल की है। तकरीबन जो सेकंड इनकी बड़ी इन्वेस्टमेंट रहेगी gogoro में वो रहेगी 285 मिलियन, 285 मिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। वैसे भी अगर भारत में देखें तो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर की स्वैपिंग स्टेशन के लिए कोई ज़्यादा बड़ा सेटअप हमें नहीं दिखाई देता है। जो सन मोबिलिटी एक बड़ा सेटअप है वो भी इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर में उनका ज़्यादा फोकस है, लेकिन इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स में नहीं है। तो hero MotoCorp और gogoro मिलकर भारत में सबसे बड़ा, हम कह सकते हैं, battery swapping station सेटअप करेंगे। उम्मीद है बहुत जल्दी ये ज्वाइंट वेंचर कंप्लीट होगा और इस पर काम जल्दी से शुरू होगा। अब बढ़ते हैं सेकंड अपडेट की तरफ। दोस्तों सेकंड अपडेट है होंडा मोटर्स की तरफ से। बेशक ये भी बाकी कंपनियों की तरह, बाकी मेन स्ट्रीम कंपनीज की तरह अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लॉन्च करने में काफ़ी लेट लतीफ़ी दिखा रही है, लेकिन ये भी battery swapping station में के बिजनेस में एंटर हो गई हैं। फिर भाई ये जो battery swapping station रहेगा ये इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के लिए नहीं है, ये इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर्स के लिए फर्स्ट फेज में है, बाद में बिल्कुल इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के लिए लेके आएंगे। अभी स्टार्ट कर रहे हैं बेंगलुरु से, अगले कुछ महीनों में तकरीबन 50 से 60 battery swapping station सेटअप करेंगे। वैसे उन्होंने अपना जो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है, जो ट्रायल था, वो मुंबई में किया था, लेकिन ये स्टार्ट कर रहे हैं जो अपना सेटअप battery swapping station ये बेंगलुरु सिटी स्टार्ट करेंगे। तकरीबन 135 करोड़, 135 करोड़ की इन्वेस्टमेंट रहेगी और विद टाइम अदर सिटीज़ में भी इस सर्विस को एक्सपेंड किया जाएगा। ऑलरेडी इनका कई बड़ी कंपनी के साथ टाई अप है, हो चुका है, बिल्कुल उनके साथ मिलकर ये ज्वाइंट वेंचर किया जाएगा, मिलकर सभी battery swapping station लगाए जाएंगे। लाइक इनका जो टाई अप्स हैं, ज्वाइंट वेंचर है, वो है पियाजियो के साथ, महिंद्रा electric के साथ, ग्रीव्स मोबिलिटी के साथ, एल ग्रीन, यूलर मोटर्स जैसी स्टार्टअप्स के साथ। दोस्तों battery swapping station के अपने फ़ायदे हैं। अगर हम बेनिफिट की बात करें, सबसे बड़ा फ़ायदा कि आप गाड़ी बिना बैटरी के खरीद सकते हो। आपकी इनिशियल कॉस्ट कम होगी, आपको लोन कम लेना पड़ेगा, आपकी ईएमआई कम होगी। अब आपको क्या करना है कि सिर्फ आपका जो नियरेस्ट battery swapping station है वहाँ पर जाके आपको अपनी बैटरी स्वैप करने की, उसके अगेंस्ट फुल चार्ज के अगेंस्ट जो भी आपका चार्ज बनेगा, ऑनलाइन सिस्टम होता है, वहीं से आपके वो पैसे कट जाएंगे। की ट्रैवलिंग ज़्यादा रहती है विद इन सिटी, उनके लिए बहुत ज़्यादा सिस्टम बेनिफिट होने वाला, स्पेशली जो डिलीवरी सिस्टम है, ई मोबिलिटी है, उनके लिए ये सिस्टम बहुत बहुत बेनिफिट है। अभी हम सब जानते हैं कि भारत में जो बैटरी ELECTRIC व्हीकल्स की जो ओवरऑल कॉस्ट ज़्यादा है वो बिकॉज ऑफ बैटरी पैक। तो ऐसे में एक बहुत बढ़िया ऑप्शन ये battery swapping station प्रोवाइड करते हैं। तो बिल्कुल इनके एक्सपेंड होने की बहुत ज़रूरत है। उम्मीद है कि अभी जो इन्वेस्टमेंट हुई है बहुत जल्दी से रोड पर आएंगे, सारा जल्दी से सारा सेटअप लगेगा और इसका बेनिफिट हम सब लोगों को मिलेगा। फिलहाल ये थे आज के अपडेट। आपके कोई विचार है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।